पालिवाल साहब के नेत्रित में जनवरी से लेके और दिसंबर तक काम किया बहुत अच्छा काम इस आयोग में हुआ है और वेवस्ते ढंक से क्योंकि एक साल आयोग का कार बंद रहा तो पहुसी चीज़े एकुमिलेट हो गई तो पालिवाल साहब ने अपने नेत्रित में उन चीज़ों को सब को टेकल किया और आयोग काम पट्री पलिया है और इसमें राजनिती कि दवाब आली कोई बात बिल्कुल नहीं है किसी परकार के दवाब के बात नहीं है क्योंकि पालिवाल जी एक बहुत परिष्ट अधिका कि अब द्वाब अब आयेगा तो उसको भी नहीं माने गें। उनके प्रकरन में द्वाब वाली बात के नहीं नज़र आतीकि सर्थ॥ पर हैं एक वीडियो की परिक्षा आहम परिक्षा गोरी है उसको कफ़रा पर लेना आप ने देखाई कि 22 वाटे इसको इसको दिसंबर में इसके लिखित परिक्षा संपन हो गई है और इसका एक कलेंदर हो जाता है जैसे जो स्टेजिज है जो परेले स्टेज है कि जो इसका अंसर आया उसके बारे में हम एक वार 31 दिसम्बर तक हम लोगों ने सब अभ्यात्यों से मागा है उनके आपति आ गए है इन आपतियों पर फिर जो एक्सपर्ट से उनके पाक जाएगा और उसका परिशन करके करीब तीन अपते 21 जनवरी तक वो अपनी दे देंगे कि उसमें से क्या माने योग है और इसमें एक बात में जरूर होंगा है अकसर लोग कहते हैं कि गल्तियां क्यों हो जाती है यह प्रेशन आम लोग हम होता है कि सब बढ़द्वान लोग बैटे हैं कि इसमें क्या होता है कि यह काम करने वाले बहुत लिम्टेड लोग होते हैं और आप भी जाते हो कि वो question मनाते हैं, वो answer मनाते हैं, लेकिन जब हम इसको open करते हैं, तो जैसे 9 laak बच्चों नहीं जान दिया, तो 9 laak लोग उसको पढ़ते हैं, और उसको जामिन करते हैं, तो 9 laak दिमाग जब लगता है, तो कहीं कहीं कोई कुछ बाति होती है, जो उन business, जो 10-15 लोग जो क्वेशन मनाने वाले हैं, उनके उपर भी चला जाता है, कि कितनी भी आभी बिसेश रहता हो, और ये डिफेरेंट बिसेश होते हैं, तो इसलिए ये सम्हावना तो है, बट ये सम्हावना नॉर्मली बहुत कम होती है, कि 1-1.5% ही गलतियां होंगे, इसको ज सेट करने वाले हैं, उसको भी ने पता कि कौन साथ है, विवस्ता इस तरह के बनीवे, किसी को पता नहीं होता है, गुपनियता इतनी रखे जाते हैं, और वो जलूरी भी है, क्योंकि आपने पूछा पर्चल लिक की होते हैं, तो उसको रोकने का तरीका गुपनियता ही है, तो उसके कारिन क्वेशन गलत होते हैं, तो 21 तारिक तक वो आएगा, इसके बाद फिर हम लोग उसके इसाब से, चुकि इसमें इंटर्व्यू भी नहीं है, तो एक और इसमें बात सामने आ रही है, कि ये चार पाली मनों ने परिक चली है, और जो इसका बिग्यापन निका तो अब नर्मलाइशन क्या लाना चाहिए, नहीं लाना चाहिए, इस प्रशन का रुपतर आयो को ढूंदा है, और उसके हिसाब से, तो कि अधर वाइस हम फर्वधी में इसका रिजल निकाल सकते हैं, तो अगर नर्मलाइशन की बात आएगी, तो नर्मलाइशन का बताना ह होगा, बूस फर्मलाइशन का अप्रूवल आयो करेगा, बूस नेचरली उसके भी विसे शागे लगेगे हैं, और उसके बार फिर यह रिजल निकाल पाएगा, उमेद को है कि हम लोग फर्वधी में अन्तर के रिजल्ट ट्रेस का निकालने अप्रयास करें, निकालने अप